Everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ के Social Studies का सैंपल पेपर नंबर टू, जो कि हेल्प करने वाला है आपके Term 2 के एग्जाम्स में। तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों सैंपल पेपर वन जो है उसका लिंक मैं यहाँ पे आई बटन पे डाल दूंगी, आप वो भी जरूर चेकआउट करें, ठीक है। आइए अब इस पेपर को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पेपर पैटर्न देख लेते हैं। तो पेपर जो है वो हमारा 80 मार्क्स का आएगा, ठीक है। टाइमिंग हमें थ्री आवर्स की दी जाएगी। पार्ट ए में सभी क्वेश्चन जो है वो वन वन मार्क्स के हैं। सबसे पहले आ जाता है multiple choice question. In which state of India is Kaziranga wildlife sanctuary situated? तो जो काजीरंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो कहाँ पर है वो हमने बताना है, तो वो है आसाम में, ठीक है। नेक्स्ट है which is the largest country after India in terms of area. तो एरिया वाइज इंडिया के बाद, ठीक है, कौन सी कंट्री जो है वो सबसे बड़ी है, तो वो है अर्जेंटीना, ठीक है। नेक्स्ट है which district of Punjab is called the land of white gold. तो पंजाब का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसे कि लैंड ऑफ व्हाइट गोल्ड के नाम से जो है वो जाना जाता है, तो आंसर है मानसा। नेक्स्ट है which is the currency of England. England की करेंसी जो है वो कौन सी है, तो इंग्लैंड की करेंसी है पाउंड, ठीक है। यहाँ पे P O U N D होना था, पाउंड, ठीक है। नेक्स्ट है which card is issue to people living below poverty line. तो जो गरीबी रेखा से नीचे रह रहे हैं उनको कौन सा कार्ड जो है वो इशू किया जाता है, तो आंसर है बीपीएल कार्ड, ठीक है। नाम से ही पता चल जाएगा, बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है, बीपीएल की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है name the guru who was earlier known as Bhai Lehna ji. उन गुरु का नाम बताना है जिनको जो है वो भाई लहना जी के नाम से भी जाना जाता है, तो गुरु अंगद देव जी, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपसे पूछा गया है Napoleon crowned himself the emperor of France. Napoleon ने खुद को फ्रांस का जो है वो राजा बेसिकली घोषित किया, कब किया, तो 1804 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who led the Bolshevik group in Russia during the Russian revolution. तो रशियन रिवॉल्यूशन में बोल्शेविक ग्रुप को मतलब बेसिकली लेड किसने किया था, ठीक है, बेसिकली लीडर के लिए कह सकते हो, तो किसने जो है वो इसका नेतृत्व किया था, लेनिन ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है in which continent did the industrial revolution begin. तो जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है वो कौन से कॉन्टिनेंट में स्टार्ट हुआ था, तो आंसर है यूरोप, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which of the following country doesn't have the veto power. इनमें से कौन सी कंट्री है जिनके पास वीटो पावर नहीं है, तो आंसर है इंडिया। नेक्स्ट है who was the chairman of the drafting committee of Indian constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन जो है वो कौन थे, तो आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है।
ट्वेल्थ क्वेश्चन है child labour is banned under. तो चाइल्ड लेबर को किसके अंडर बैन किया गया है? तो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, ठीक है। फिर आ जाता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ये भी एक एक नंबर के बारह क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है dash is the constitutional name given to India. तो इंडिया को जो कॉन्स्टिट्यूशनल नेम दिया गया है वो क्या है? इंडिया रिपब्लिक, ठीक है, इंडियन रिपब्लिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है Guru Nanak Dev university is in Amritsar, बिल्कुल सही है। Which is the biggest delta of the world? तो बिगेस्ट डेल्टा कौन सा है? सुंदरबन डेल्टा, ठीक है, सुंदरबन, सुंदरबन डेल्टा। अगला क्वेश्चन है from which language is the word tsunami? तो सुनामी जो है वो कौन से लैंग्वेज का वर्ड है? तो ये जापानीज लैंग्वेज का वर्ड है, ठीक है, जापानीज। नेक्स्ट है Punjab is known as food basket of the country. तो पंजाब को food basket of the country के नाम से भी जाना जाता है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है India stands dash in the world as regard to the size of population. तो पॉपुलेशन वाइज इंडिया जो है वो कौन से नंबर पे जो है वो वर्ल्ड पे आता है? तो यहाँ पर जो है वो सेकंड लिखना है। वैसे अब इंडिया जो है वो फर्स्ट नंबर पे जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what name was given to Punjab in Vedic period? तो पंजाब को वैदिक पीरियड में किस नाम से जो है वो जाना जाता था? आंसर है सप्त सिंधु, ठीक है, सप्त सिंधु। अगला क्वेश्चन है which guru adopted two swords called Miri and Piri? तो कौन से गुरु ने, ठीक है, जो दो तलवार है मिरी और पीरी नाम से उनको अडॉप्ट किया था? तो आंसर है श्री गुरु हरगोबिंद जी, ठीक है, श्री गुरु हरगोबिंद जी, ठीक है। अगला जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है वो है the book Social Contract was written by Rousseau. तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट नाम की बुक जो है वो रूसो ने लिखी है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। Secularism means people are free to allow follow any religion. Secularism का मतलब होता है कि इंसान किसी भी रिलीजन को फ्रीली फॉलो कर सकता है, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला जो अगला आपसे फिलअप पूछा गया है dash institution is responsible for holding election in India. तो कौन सा इंस्टीट्यूशन इंडिया में इलेक्शन के लिए, इंडिया बेसिकली इलेक्शन को जो है वो होल्ड करता है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो इसका आंसर है इलेक्शन कमीशन, ठीक है, इलेक्शन कमीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash makes an oath to the prime minister and other minister. तो कौन बेसिकली शपथ दिलाता है प्राइम मिनिस्टर और दूसरे मिनिस्टर्स को? तो आंसर है द प्रेसिडेंट, The president, ठीक है। उसके बाद जो है बच्चों यहाँ पर जो है वो आपका पार्ट बी जो है वो स्टार्ट हो गया है, ठीक है, जिसमें कि आपने जो है आंसर करने हैं 50 वर्ड्स में। यहाँ पर जो है वो तीन तीन नंबर के आठ क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है explain difference between weather and climate. Weather और क्लाइमेट में क्या डिफरेंस है वो आपने बताना है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है what are the main reasons of migration. Migration क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह पर जाना, ठीक है। तो रीजन क्या है उसका आपने वो बताना है। नेक्स्ट आ जाता है what are the three main causes of poverty in India. तो इंडिया में पॉवर्टी का तीन मेन कारण जो है वो क्या है, यानी कि गरीबी का तीन मेन कारण क्या है। अगला क्वेश्चन है explain the difference between economic and non economic activities. तो इकोनॉमिक और नॉन एक्टिविटीज में क्या अंतर है वो आपने बताना है, ठीक है। इसके बाद आपसे पूछा गया है what do you mean by public distribution system. तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से आप क्या समझते हैं उसको आपने एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन है what was the immediate cause of Shri Guru Arjan Dev ji martyrdom, यानी कि श्री गुरु अर्जन देव जी की शहादत का तात्कालिक कारण क्या था वो आपने एक्सप्लेन करना है, ठीक है। इसके बाद है which is a republic country, यानी कि गणतंत्र जो कंट्री है, देश है, वो कौन सा होता है वो आपने बताना है, ठीक है। इसके बाद है how is the prime minister elected, जो प्राइम मिनिस्टर है वो किस तरीके से चुने जाते हैं वो आपने बताना है, ठीक है। इसके बाद जो है वो आपका पार्ट सी स्टार्ट हो जाता है जिसमें कि आपने हंड्रेड वर्ड्स में आंसर करने हैं, ठीक है। यहाँ पर पांच क्वेश्चन है चार चार नंबर के। How natural vegetation is the lungs of a society, तो नेचुरल वेजिटेशन जो है वो किस तरीके से सोसाइटी का लंग्स है वो बताना है। क्वेश्चन है इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है उसको एक्सप्लेन करोगे तो कोई तीन एग्जाम्पल दोगे, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है describe the circumstances leading to the outbreak of French Revolution. तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन का जो किस तरीके की परिस्थितियां बनी जिसकी वजह से फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो है वो स्टार्ट हुआ उसको आपने एक्सप्लेन करना है। Describe the main teachings of Guru Nanak Dev ji, तो गुरु नानक देव जी की जो शिक्षाएं हैं उनको आपने डिस्क्राइब करना है। Draw the flow chart of the stages of election process, तो इलेक्शन प्रोसेस का जो फ्लो चार्ट है उसको आपने बताना है, ठीक है। बेसिकली ड्रॉ करना है चार्ट। बाद जो है वो पार्ट डी स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो पार्ट डी जो है उसमें सोर्स बेस्ड क्वेश्चन जो है वो दिया गया है, एक एक नंबर के चार क्वेश्चन है। आपको बेसिकली एक पैराग्राफ दिया जाएगा, उसे रीड करके आपने इन क्वेश्चंस के आंसर इसमें से फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है what was the main objective of Britishers behind framing a number of forest law. तो जो ब्रिटिशर्स हैं उनका उद्देश्य क्या था इतने सारे फॉरेस्ट लॉज बनाने के पीछे? तो आंसर यहाँ पे है these laws were primarily aimed to prevent the local people and trader from deforestation. तो जो लोकल पीपल है और जो व्यापारी है वो जंग, पेड़ पौधों को जो है वो ना काटे जंगलों से, तो उसके लिए बेसिकली इसको किया गया था, ठीक है।
अगला है when did Lord Dalhousie made rules for the protection of forest. कब लॉर्ड डलहौजी ने जो है वो रूल्स बनाए थे जंगलों को बचाने के लिए? तो आंसर है इन 1855, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है from which country was the director general of forest. तो डायरेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट जो है वो कौन से कंट्री से बिलोंग करते थे? जर्मन, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर नंबर थर्ड, जर्मन। नेक्स्ट है who is called the founder of scientific forestry in India. तो साइंटिफिक फॉरेस्ट्री इन इंडिया जो है वो किनको कहा जाता था? तो who is called the founder, तो आंसर जो है वो यहाँ पर है डाइट्रिच ब्रैंडिस, ठीक है, डाइट्रिच ब्रैंडिस। फिर आ जाता है आपका यहाँ पर पार्ट ई जो कि है मैप पॉइंटिंग, ठीक है। तो जिसमें कि आपने इंडिया के मैप पर जो है वो Indian standard meridian, Maharashtra, Karakoram range और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो शो करना है। पंजाब के मैप में सतलुज, मालवा, ब्यास और अमृतसर शो करना है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो है वो in the map of India सबसे पहले जो है वो यहाँ पर हमें इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है वो शो करना है, ठीक है। तो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है वो कुछ यहाँ से जो है वो जाएगा, ठीक है, नेपाल से होते हुए ये यूपी को टच करता हुआ जाता है, ठीक है। तो कुछ यहाँ से जो है ये जाएगा, ठीक है। ये हो गया नंबर वन। उसके बाद ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है ऑलरेडी ड्रॉ है, ये वाली लाइन जो है ये हो गया आपका नंबर फोर, ठीक है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी बोला था हमें। इसके बाद हमसे जो है वो महाराष्ट्र पूछा है और काराकोरम रेंज पूछा है, ठीक है। तो महाराष्ट्र जो है वो ये वाला हो गया हमारा, ये हो गया आपका नंबर टू। बाद बच्चों आपसे काराकोरम रेंज पूछा है, तो काराकोरम रेंज जो है वो कुछ यहाँ पर जो है वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है नंबर थ्री, ठीक है। इसके बाद पंजाब के मैप में जो है वो हमने सतलुज, मालवा, ब्यास और अमृतसर जो है वो शो करना है, ठीक है। तो सतलुज जो है वो ये जो यहाँ से आपको दिख रहा है, ये जो लाइन जा रही है, ठीक है, ये जो है ये सतलुज रिवर है, ठीक है। तो ये जो है वो सतलुज रिवर बनेगा। तो ये हो गया आपका नंबर वन, ठीक है। फिर जो है वो हमसे जो है वो क्या ब्यास रिवर भी अभी फिल कर लेते हैं। तो ब्यास रिवर जो है यहाँ ये वाली जो है ये ब्यास रिवर हो जाएगी हमारी, ठीक है। ये हो गया आपका नंबर थ्री। उसके बाद हमसे जो है वो मालवा रीजन पूछा है, ठीक है। तो मालवा रीजन जो है वो कहाँ पर है? तो सतलुज के नीचे का जो ये रीजन है ये मालवा रीजन है सारा, ठीक है। तो ये हो गया आपका नंबर थ्री, नंबर टू, ठीक है। इसके बाद जो है वो हमसे अमृतसर पूछा है, तो अमृतसर जो है वो ये आपका हो जाएगा फिरोजपुर, ठीक है। उसके ऊपर तरन तारण और यहाँ पर हो गया अमृतसर। तो ये हो गया आपका नंबर फोर। तो बच्चों ये वीडियो हो जाती है हमारे यहीं पे खत्म। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। Very much and all the best for your exams. Bye bye.